दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने घर बैठे ही मोबाइल से Aadhar card में दी हुई date of birth को कैसे अपडेट कर सकते हैं, कैसे बदल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी दरखास्त है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करे। तो चलिए दोस्तों देर किस बात की, वीडियो करता हूँ स्टार्ट। Aadhar card में दी हुई date of birth को चेंज करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं चार्ज बार है, यहाँ पर लिख लीजिएगा U I D A I. उसके बाद सीधा चार्ज कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, मैं आपको जूम करके यहाँ पर दिखा रहा हूँ। ये देखिए U I D A I जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर देखिए जो ये पोस्टर है ये चलने लग गई है। जब ये वाला कलर यहाँ पर शो करने लग जाए तो आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए लॉगिन लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर ली कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करके जो है लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के लिए यहाँ पर इंटर आधार, यहाँ पर आधार नंबर लिख लेना पड़ेगा और यहाँ पर आप अपना आधार नंबर डाल लीजिएगा। मैं जल्दी से यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल रहा हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कैप्चा नंबर डाल लीजिएगा, ये जो ऊपर में है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेंड ओटीपी देख पा रहे हैं, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों रिसेंट एट ओटीपी लिखा हुआ है, ये देखिए मेरे मोबाइल पर ओटीपी सेंड हो गए हैं। इस ओटीपी को यहाँ पर मैं फिल कर दूँगा। देखिए यहाँ पर one three one zero one zero. उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आया है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। यहाँ पर वीडियो को एंड तक देखते रहिए। दोस्तों इस तरह का इंटरफेस खुलकर सामने आने वाला है, तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहिए। यहाँ नेटवर्क की प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए जो है यहाँ पर खुलने में थोड़ी सी देर लग रही है। तो दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आया है और यहाँ पर देखिए डाउनलोड आधार लिखा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या करना पड़ेगा मैं आपको दिखाता चलूँ।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर अपडेट आधार ऑनलाइन लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ प्रोसीड टू अपडेट आधार लिखा हुआ है, देखिए नीचे है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर देखिए नेम लिखना पड़ेगा। अगर नेम में आपका गलत हुआ है, अगर गलती है नेम में तो नाम को यहाँ से बदल सकते हैं। तो मुझे जो है date of birth को बदलना है, अपडेट करना है, इसलिए मैं date of birth में क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ नीचे देख पा रहे हैं प्रोसीड टू अपडेट आधार लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपके आधार में जो date of birth है यहाँ पर शो करने लग जाएगी। तो दोस्तों इसको अपडेट करने के लिए नीचे ऑप्शन दिया हुआ है new date of birth to be update लिखा हुआ है। यहाँ पर कैलेंडर का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक, कैलेंडर के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा और आप यहाँ से कैलेंडर से अपना, अपनी date of birth को चूज कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ सेट लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा, क्लिक करके सेट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताता चलूँ। यहाँ select valid supporting document type लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करते हैं दोस्तों अपने पास जो भी डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर फिल करना पड़ेगा, यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पर मार्कशीट है, pan card है, पासपोर्ट है, जो भी आपके पास है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। फ़िलहाल मेरे पास जो है pan card है, इसलिए मैं इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ओके लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों मैं आपको दिखाता चलूँ, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके मोबाइल पर जो है मैं आपको दिखाता चलूँ, यहाँ पर देखिए view details and update document, यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ कंटिन्यू टू अपडेट लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल फाइल में चले जाएंगे, फाइल लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये जो pan card है इसको मैं अपडेट कर रहा हूँ, यहाँ पर दे रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिलेक्ट कर रहा हूँ। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों डॉक्यूमेंट फॉर्मेट not support, यहाँ पर सपोर्ट नहीं हो रहा है, तो मैं इसको जो है सपोर्ट करने के लिए मैं उसी साइज़ की फ़ोटो यहाँ पर लगाऊंगा।